ये आरक्षण के हम विरोधी नहीं हैं और न आदरणीय लालू प्रसाद यादव भी कहते हैं महिलाओं के आरक्षण के विरोधी नहीं रहे हैं। हमारी मांग है, हमारी पार्टी का भी मांग है, महागठबंधन के लोगों का भी मांग है और माननीय मुख्यमंत्री जी का भी मांग है कि आरक्षण में आरक्षण होना चाहिए। एकदम दलित विरोधी, मुसलमान विरोधी हमेशा रहा है।
नए संसद भवन में महिला आरक्षण बिल पेश किया जाता है। लालू प्रसाद यादव लंबे समय से इस बिल का विरोध कर रहे थे। उनके द्वारा यह भी बात कही गई थी कि हमारी लाश पर से यह बिल पास किया जाएगा। आज बिहार में महागठबंधन की सरकार है, सरकार में नीतीश कुमार भी हैं और लालू प्रसाद यादव भी। नीतीश कुमार खुलकर इस बिल का समर्थन कर रहे हैं, वहीं लालू प्रसाद यादव की ओर से कोई भी प्रतिक्रिया इस बिल पर नहीं आती है। हमारे साथ अभी RJD के वरिष्ठ नेता विधायक भाई वीरेंद्र हैं। किस रूप में देखते हैं विधायक जी, जिस प्रकार संसद भवन में इस बिल को पेश किया गया, नीतीश कुमार समर्थन करते हैं लेकिन लालू यादव की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आती।
आप तो जानते हैं कि ये चुनावी साल है 2024 और ये जुमलाबाजी हुआ है। पुराने संसद के रहते हुए, संसद भवन रहते हुए और नए संसद भवन बनाने का कोई औचित्य भी नहीं था। और ये जो बिल लाया है, आप लोग प्रचार कर रहे हैं कि लालू यादव इसके विरोध में थे, ये कभी उन्होंने विरोध नहीं किया। उस इसके हिमायती थे कि आरक्षण महिला का हो, लेकिन उसमें भी जो पिछड़ों का है, दलितों का है, मुसलमानों का है, उसका भी उसमें आरक्षण होना चाहिए, निहित होना चाहिए, न कि केवल महिला को इतना परसेंट देना चाहिए। ऐसा नहीं था। आदरणीय लालू प्रसाद यादव हमेशा महिलाओं का आरक्षण करने के लिए हिमायती थे, लेकिन उसमें भी आरक्षण में भी आरक्षण होना चाहिए। पिछड़ा वर्ग के लोगों को, दलित के और मुसलमानों का भी वो हिमायती थे। हमारे शरद यादव जी अब नहीं रहे हम लोग के बीच में, वो हमेशा कहते रहे हैं कि आरक्षण के हम विरोधी नहीं हैं। और न आदरणीय लालू प्रसाद यादव भी कहते हैं महिलाओं के आरक्षण के विरोधी नहीं रहे हैं, लेकिन जिस तरह से ये पेश किए हैं, हमारी मांग है, हमारी पार्टी का भी मांग है, महागठबंधन के लोगों का भी मांग है और माननीय मुख्यमंत्री जी का भी मांग है कि आरक्षण में आरक्षण होना चाहिए और पिछड़ा वर्ग को, दलित को और मुसलमानों को भी अलग से उसमें से आरक्षण चिन्हित करना चाहिए।
2010 का वीडियो फर्स्ट बिहार के पास है, उसमें साफ तौर पर लालू प्रसाद यादव कहते नजर आ रहे हैं कि हमारी लाश पर से यह बिल पेश होगा। आप आरक्षण में आरक्षण की बात कर रहे हैं तो एस सी एस टी हो या अदर कास्ट हो, उसके लिए तो अलग से प्रावधान किया जा रहा है इस बिल में।
नहीं किया जा रहा। महिला का आरक्षण जो है, जो जितना परसेंट दिया गया उसमें भी पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण आरक्षित होना चाहिए और फिक्स होना चाहिए, दलितों के लिए, मुसलमानों के लिए भी, तभी ये बिल का मानना है। नहीं तो जब तक महिलाओं को आप प्रशिक्षित नहीं कीजिएगा, शिक्षा के अभाव में जो संसद में बैठेगा वो बिल के संबंध में नहीं समझ पाएगा, तो क्या कर पाएगा? वही लोग जाएंगे ना जिसके विरोध में हम लोग राजनीति करते हैं, जो देश के आज़ादी की लड़ाई में जो अंग्रेज़ों के दलाली किया करते थे, उन्हीं की महिलाएं जाएंगी ना, तो क्या कर पाएगा लोग? फिर वही होगा जो देश आज़ाद गुलाम था, उसी तरह गुलामी में हम लोग फिर जिएंगे। इसलिए उसमें भी आरक्षण होना चाहिए और निश्चित रूप से पिछड़े वर्ग के लोगों को, दलित परिवार के लोगों को और मुसलमानों को भी आरक्षित उसमें करना चाहिए।
यानी आप कहना चाह रहे हैं कि बीजेपी दलित विरोधी और मुसलमान विरोधी है?
एकदम दलित विरोधी, मुसलमान विरोधी हमेशा रहा है और जात की राजनीति वो हमेशा धर्म की राजनीति किया है। धर्म के आड़ में राजनीति को सफल बनाना चाहते हैं, लेकिन देश की जनता के मजिस्ट्रेट चेक इन में वो पकड़े गए हैं, इसलिए इस पर सफल होने वाले नहीं है। ये शिवकुफा छोड़ा गया है, ये भी जुमला ही साबित होगा।
आपके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार खुलकर इस बिल का समर्थन कर रहे हैं, वहीं आप लोग समर्थन नहीं कर रहे हैं, तो एक विरोधाभास नजर आएगा।
नहीं, फिर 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 एक बार आपने कहा कि गलत कर रहे हैं, हम कहाँ कह रहे हैं कि विरोध कर रहे हैं? हम नहीं, नहीं, हम तो खुलकर समर्थन कर रहे हैं, लेकिन उसमें भी आरक्षण होना चाहिए, पिछड़ों का आरक्षण होना चाहिए, ओबीसी का, और दलित का आरक्षण होना चाहिए और मुस्लिम परिवार का भी आरक्षित उसमें होना चाहिए।
खुलकर तो समर्थन नहीं कर रहे हैं
मैं उसका विरोध कहाँ कर रहा हूँ? हमारा दल भी कभी विरोध नहीं किया। आपने कहा कि ऑडियो मेरे पास है, तो ऑडियो तो बहुत सा चीज़ चलाते हैं आप लोग, जो आप लोग को चाहिए वही उतना ही रखते हैं, उसके बाद चला देते हैं। उन्होंने ये बात कहा था कि आरक्षण में आरक्षण होना चाहिए, पिछड़ों को भी, दलितों को भी और मुसलमान भाइयों को भी। अगर इस तरह का बिल पास नहीं होगा तो मेरी लाश पर
बिल को पास किया।
पास किया जाएगा।
तो निश्चित तौर पर नए संसद भवन में महिला आरक्षण बिल को पेश किया गया है और उस वक्त से लगातार घमासान जारी है, क्योंकि कांग्रेस तो समर्थन कर रही है, लेकिन कई ऐसे छोटे दल हैं जो समर्थन नहीं कर रही इस बिल का। बिहार में भी कांग्रेस समर्थन कर रही है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार खुलकर समर्थन कर रहे हैं। वहीं लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव के द्वारा किसी भी तरह की कोई प्रतिक्रिया नहीं दी जाती है। राबड़ी देवी के ट्विटर हैंडल से बयान जारी किया जाता है। तो अब RJD का साफ तौर पे कहना है कि हम लोग भी समर्थन में हैं, लेकिन इस आरक्षण बिल में आरक्षण में भी आरक्षण दिया जाए, दलितों को आरक्षण दिया जाए, मुसलमानों को आरक्षण दिया जाए और पिछड़ों को आरक्षण दिया जाए। लालू प्रसाद यादव भी यही बात कहते आ रहे हैं कि हम बिल का समर्थन करेंगे उस वक्त जब आरक्षण में आरक्षण का प्रावधान किया जाएगा। विश्वजीत आनंद, फर्स्ट बिहार, पटना।
धीरे धीरे से, धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना।
धीरे धीरे से दिल को चुराना। नमस्कार, मैं अनुराधा पौडवाल 26 नवंबर को पैनोरमा स्टार सीजन सिक्स के कार्यक्रम में पूर्णिया बिहार आ रही हूँ। मुझे पनोरमा ग्रुप के निर्देशक संजीव मिश्रा जी ने बुलाया है, तो हम सब मिलते हैं पनोरमा ई होम्स में शाम सात बजे। नमस्कार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.